नमस्कार दोस्तों मैं हूँ दीपक सिंग देनिकर दमचार से आज से दो दिन पहले यानि के बीरवार को आतंकी संगठन लशकर के आतंकी संगठन का एक मददगार गिरफतार किया गया था बस्टेंड से जिसका नाम अबदूल हमीद है और ये पूंच का रहने वाला था इस पैसा जो था वो कहां से लेकर आया ये भी उस समय प्रशन जो थे वोट कर सामने आये और उस समय ऐसा लगा कि को टेररिस्ट जो था वो यहां पर पकड़ा गया है शायद वो कोई बड़ी वार्दा बड़ा धमाका करने की प्लैन में था लेकिन उसे दस लाक रुपे पकड आ रहा है कि एक नामी व्यक्ति था ये शक्स जो था अब्दुल हमीद इस ये देली से पैसे लेकर आया था और इसने एक नामी व्यक्ति जो पूंशका ही है उसको वो पैसे देने थे और उन पैसों वो नामी व्यक्ति जो था वो आगे किसको सप्लाई करता ये आप सो सकते सवाल यह कि इतना पैसा और यह जो नामी वेक्ति को बिजनसमेंट होगा यह जो नामी वेक्ति है यह भी आतंकी संगटनों के साथ मिले हुए है सवाल यह भी है कि जम्मु किश्मीर के अंदर आखिर चल क्या रहा है सरकार बड़ी-बड़ी दावे करती हैं बड़ी-बड़ी बाते करती हैं कि हम आंतगवात को यहां से जड़ सवापकत हैं कर लेंगे लेकिन ये लोग ऐसे आराम से धूम रहे हैं जैसे इनको को डरखोफ नहीं है और सुने में ये भी आयए कि दो-चार पहले भी ये अब्दुर्ण हमें जो है, वो दिली से पैसा लेकर आया हुआ है, अब ये पैसा कहा कहा गया है, क्या क्या हुआ है, ये सब जो है हो, हमें लगता है, जाज का विशेय है, लेकिन इस ख़बर को मददगार पकड़ा गया था अब्दुल हमीद उसने कुछ चोंकाने वाले खुलासे किये हैं उसे दो दिन की रीमांड पर लिया गया है वो पेशे से एमबुलेस का चालक है एमबुलेस का ये ड्राइवर है ये जो शक्स है अब्दुल हमीद और इसने पुछताश के दोरान पुछ के रहने वाले एक नामी व्यक्ति का नाम लिया है एक नामी व्यक्ति का नाम बताया है कि उसको इसने पैसे देने दे पुलीस अब उससे भी पुछताश के लिए लाएगी उसने दिली से लाए जा रहे पैसे को नामी व्यक्तियों के हवाले करना था जो पैसा जो था तो दिली से लेकर आ रहा था उसको नामी व्यक्तियों के हवाले करना था इसके अलावा पूश्टाश के दुरान पता चला है कि ये पहला मोका नहीं है ये पहली बार नहीं है कि य भी दिली से जाकर पैसे लेकर आचुका है उसने यह भी बदा उसने पैसों को नामी विक्ति के होआले करना था और इस इस बाहर इस बाहर भी उसे ऐसे पैसे दिये गए थे इस चे लेने के लिए लेकिन उससे पहले ही यह शक्स वह गरफ़तार हो बस्ट्राइंड के पास हमारे पुलीस और अजनसिस ने मिलकर उसे ट्रैप कर लिया उसे पकड़ लिया और शायद उसने सोचा नहीं था कि ऐसा हो सकता है यह लोग काफी आराम से ऐसा जब भी पकड़ में आते हैं तो ऐसा लगता है कि यह लोग काफी आराम से गूंग रहे ह र और इनको डरफोर नहीं है इनको नहीं लगता है इसा वहीं लगता है कि इनको पीछे पॉलो कर रहा है और पकड़ने के पकड़ने के बाद पिर कई चीज difference जो हुए उसका खुडासा होता अब नामि वैरति जो है यह कौन हम Luck है ये भी एक सवाल है और इसमें दूसरी तरफ जो डिली में जिस आरोपी मुहमद यासीन को गिरिफतार किया गया है उसे जम्मू पुलीस ने ट्रांजिट रिमांड पर लिया है शुकरवार शाम को जम्मू पुलीस की टीम उसे लेकर आ रही थी उसके बाद दोनों को एक साथ रखकर पूश्टाश की जाएगी इन दोनों को एक साथ रखा जाएगा फिर पूश्टाश की जाएगी यासीन को बस्टेंड मैं अब्दुल हमीद के गिरिफतार होने के बाद दिली में पकड़ा गया हमीद ने गिरिफतार होने के बाद बताय लिया और जिसको दिली से ग्रिफतार किया इसका नाम यासिन यासिन है उसके बाद वीरबार शाम को जमू पुलीस ने एक टीम उसे लेने दिया जमू जमू की पुलीस की एक टीम जो थी वो देली गई और उसे पकड़ कर यहां पर ले आए उसके साथ ही काफी समय से हवाला क कारवार भी यह शक्स जो था वो कर रहा था और इसके साथ ही काफी समय से यह लोग जो हैं इस कारे में सक्रिये थे और उसने ही दो बार पहले हमीद को पैसे दिये थे जो शक्स दिली वाला इसने दो बार पहले पैसे दिये थे उस इन पैसों को इस्तेमाल आतंकी घटनाओ के लिए किया जाता था सिर्फ पूंच जिले में ही नहीं बल्कि कश्मीर में भी इन पैसों को बेजने का काम किया जाता है और इस मामले में विदेश का भी लिंक वहर आ रहा है विदेश का भी लिंकारा विदेश से भी शायद पैसे आ रहे होंगे दिल्ली में गिरिफतार आरोपी की पूश्टाश के दौरान पता चला कि विदेश से हवाला का पैसा आया था जिसे जिसे सूरत तता मुंबई रिस्व किया गया वो दिल्ली में मीना वजार में कपड़े का काम करता था उसकी आड में लशकर तता अल बदर के लिए हवाला का काम जो था वो किया जा रहा था इसके घर की तलाशी के दौरान साथ लाक रूपे नगद भी ब्रामद हुएं पूश्टाश के दौरान पता च किये हैं लेकिन इन तमाम बातों की बातों का पता पूश्टाश के बाद ही चलेगा अब तक कितने पैसे परदेश में पहुंचे हैं यहां पर उसका किन लोगों से लिंक है और इसके अलावा उसकी सीमा पर किन लोगों से बात होती है यह पैसे कहां से आते थे जिन्हें ज कि पुलीस ने बता दे हम आपको कि पुलीस ने पुलीस की अजंसियों ने मिलकर एक उपका सूचना पर बस्टेंड से अब्दूल हमीद जो पुंच का रहने वाला अब्दूल हमीद इसको गिरफतार किया था इसके पास से दस लाख हवाला की राशी मिली थी और यह उसका मददगार था तो एक नामी व्यक्ति जो है उसका नाम सामने जरूर आ रहा है अब यह नाम बताने रहे हो शायद अजंसियों कैसे लगता है कि शक्स बागना जाए क्योंकि पूछताश की जाएगी कि किसकी से लिंक है और विदेश में कहां से कौन पैसा बेज रहा ह है कुँकि ये जो आतंकी लोग है ये कहां कहां से इनके कहां कहां लिंक हैं कहां कहां से ये लोग पैसे वेज रहे हैं और किस तरह चरह year का मौर से घ्रभार बिच्ठार। झाल झाल